तो वृंदावन का एक ऐसा गौशाला जहां 7000 लावारिस गायें, अब तो वारिस हैं इनके, और ऐसा बाबा जो डंडा चला देता है। बाबा के पास कोई जाता नहीं डर के मारे। अब बाबा के पास मैं जा रहा हूं और आप देखिएगा बाबा जूता चप्पल नहीं पहनता है और 7000 गायों का रखवाला है बाबा। यह गाय तो एक बाड़ा है, ऐसे कई बाड़ा हैं और इन गायों को तस्करों से छुड़ाया गया है, तस्करों से मुक्ति दिलाई गई है। आप इन्हें देख रहे हैं, इधर चारा डाला गया है, अभी फिर दूसरे बाड़े में जाएंगी, दूसरे से तीसरे में, और सारे गोवंश। यह है श्री कृष्ण की कर्मस्थली, जहां रास रचाते थे, जहां गायों के साथ भगवान श्री कृष्ण होते थे और गायें उनके साथ होती थी, माखन चुराते थे और गोपियों के साथ रास लीला करते थे। यह उस पवित्र स्थली पर हम हैं और अब मिलते हैं गायों को दिखाते हुए बाबा दामोदर जी से। दामोदर दास जी नहीं, वह नहीं, दूसरे, मतलब दामोदर दास मोदी। तो नाम लेने में आपको लगेगा कि बार बार आप नाम लेते हैं, चूँकि प्रचलन में है। तो उस बाबा से मैं मिलवाता हूँ। बाबा के पैर में कोई जूता चप्पल नहीं, बाबा ने कोई वस्त्र धारण भी नहीं किया, एक लपेट लेते हैं सही। तो आप हमारे साथ बने रहिए और अब मैं चलता हूँ। और देखिए इन गायों को दिखाते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं, इस बाड़े से हम निकल रहे हैं। इसी बीच हमारे एक मित्र आ गए हैं मिलने हमसे। शुभ नाम आप बताइए।
पुरुषोत्तम शर्मा।
कितने पहली मुलाकात आज है?
मैं पहली मुलाकात है, 4 साल से दुबे जी को ढूंढ रहा हूँ, जब आज वृंदावन में जाके मुलाकात हो पाई है।
4 साल से ढूंढ। कल इन्होंने वाराणसी के डीजीपी को फोन कर दिया, चूंकि हमारे ही नाम के हैं, तो उनसे इन्होंने बात किया और बात हो गई उनसे।
बस राजी खुशी पूछी थी आपके बारे में, बस जान पहचान तो कोई थी नहीं।
हाँ, उन्होंने कहा सही नंबर मिलाओ।
हाँ हाँ, ऐसे ही।
क्या बोला आपने? थोड़ा बात कर लीजिए, मिलाई दिया है तो थोड़ा बात भी कर लीजिए।
हाँ, बात किए थे उन्होंने, हाँ बात की है, खैर कुशलात पूछी थी।
तो बात किया उन्होंने। ब्रजभूषण शर्मा जी हैं, एडीजीपी है वाराणसी के। तो इन्होंने जितना नंबर मिलाया है सब मुझे दिखाया भी कि इन्हीं नंबरों को मिलाया हूँ बात करने के लिए, और जहाँ जहाँ हमारा वीडियो देखते थे वहाँ वहाँ पहुँच जाते थे। अब तो मैं वीडियो करके भैया आगे निकल गया। यहाँ भी कुछ गायें हैं, मैं यहीं से दिखा देता हूँ। इधर देखिए अभी साफ सफाई हो रही है, फिर इन गायों को चारा डाला जाएगा। और इस गाय को आप देख रहे हैं, इधर भी देख रहे हैं, इधर पानी रखा गया है, इधर बछिया है। यहाँ बहुत कम गायें ऐसी हैं, यही गायें ऐसी हैं जिनके बच्चे हैं, नहीं तो शेष गायें ऐसी ही हैं जो पकड़ करके लाई गई हैं, जो कहीं सड़क पर थीं। और यह इन गायों को आप देख रहे हैं।
अब चलिए हम बाबा की तरफ बढ़ते हैं और एक आध और दिखाएंगे। इधर भी आप देख लीजिए, यहीं से 7000 गायों का यह गौशाला। सभी गायें अच्छी हैं, अच्छा को अच्छा दिखाया जाएगा। लेकिन भैया अगर कहीं गायों को कुत्ते नोच नोच करके खा रहे हैं वाराणसी में, गाजीपुर में, अन्य स्थानों पर, तो मैं अच्छा कैसे दिखा सकता हूं? अच्छा दिखेगा तो अच्छा दिखाऊंगा। क्यों पढ़ने लिखने का समय है, क्यों ये काम कर रहे हो?
हम्म।
क्या नाम है आपका?
मैं तो आज ही आया हूँ।
क्यों आए हो आज?
छुट्टी।
पढ़ना वढ़ना नहीं है? क्या नाम है?
सुमित।
है?
सुमित।
तो सुमित, आपके घर के कौन है यहाँ?
नहीं। ना ना।
यह लेके आए हो? गलत बात है, नहीं ले आना है, अभी पढ़ना लिखना है। पढ़ते हो कि नहीं?
हम्म।
पढ़ते हो कि नहीं?
जाऊँ मैं, छुट्टी आई, स्कूल बंद हो।
किस क्लास में? आ जाओ, इधर आ जाओ। किस क्लास में बताओ, किस क्लास में?
ये पहली में।
पहली में। देखो हमसे स्कूल का नाम क्या है?
कट गो नाम, नाम कट गो।
काठगोदाम स्कूल का नाम है।
ना, नाम कट गो मेरो।
तुम्हारा नाम क्या है?
सुमित।
सुमित। और स्कूल का नाम क्या है?
स्कूल जी।
चलो, नहीं पढ़ते हो। देखो सच बात यही है कि नहीं पढ़ते हो।
ये हमारा सबसे अच्छा ऑपरेटर है
अरे गुरुजी तो अभी पढ़ने की उम्र रहे। देखिए गुरुजी आ गए डंडा लेके।
ना, ये नहीं ना वो नहीं, ये ऑपरेटर है, नहीं तो जुआ खेलता होता।
अब भैया सावधान। अच्छा
और ये सारे हरिजन है, हरिजनों को रखता हूँ मैं।
जी, अच्छा, हाँ,
सवर्ण काम करते ही नहीं है, सवर्ण काम करेंगे नहीं कि हम पंडित जी है, कोई कहेगा हम ठाकुर साहब है, कोई कहेगा जाट है
तो यह जुआ खेलता अगर यह काम नहीं करता
ना। तो वहाँ देख लीजिए प्लेटफार्म पे सारे किशोरपुरा के हरिजन है, वो सब जुआ ही खेल रहे हैं।
तो। गुरुजी आप इनको पढ़ाते क्यों नहीं हैं?
हम तो खूब कहते हैं पढ़ो, हाँ पढ़ते ही नहीं है,
अच्छा, ये पढ़ते ही नहीं। गुरुजी पढ़ाइए। आपसे लोग इतना डरते क्यों हैं? बड़े खूंखार संत हैं आप, कहते हैं।
डरते तो ना। प्रशासन तो करना पड़ेगा
अरे भाई, आप कभी कभी गरिया भी देते हैं, डंडा भी चला देते हैं।
ना। ना डंडा नहीं, मारते नहीं, बच्चों की तरह।
डंडा नहीं चलाते। <laughs>
ये अपना एक मैं अपना डरेंगे जो चोर होगा वो।
शहर में आपसे बहुत डरते हैं लोग। देखिए गुरुजी जूता चप्पल कुछ नहीं पहने हैं और अपने मेहनत करते हैं।
ये राशन का, ये बोरे अंदर डाल यार, ये बोरे बांटते इसको
अब देखिए गुरुजी के साथ हम बढ़ते हुए चल रहे हैं। 7000 गायें, ये एक बहुत बड़ी संख्या है 7000 गायों की। और एक ऐसा फक्कड़ संत जो इन गायों की निगरानी करता है, इन गायों को देखता है, इन गायों को खिलाता है। और यही वह कारण है कि गायें हृष्ट पुष्ट और तंदुरुस्त दिख रही हैं। ये आप देख रहे हैं, इसमें चावल का वह कंद है, भूसी है, और इसमें खली है, और इधर भी खली आप देख रहे हैं। देखिए सरसों की खली है।
यह सरसों की खली है। चूँकि किसान हूँ और गोपालक रहा हूँ, अभी भी हमारे घर गाय है, तो इसलिए मुझे ठीक से पता है कि क्या खिलाया जाता है और कैसे। ये इनका गोदाम है। ये ऐसे बाबा जो सच में जो संत की परिभाषा है उसकी पूर्ति कर रहे हैं। और बाबा गोदाम दिखा रहे हैं, इसमें बंदर भी खा रहे हैं। बाबा बंदर तो बड़े आक्रमण करते हैं, यहाँ नहीं करते हैं, चश्मा भी छीन के लेके चले जाते हैं।
ऐसे ले जाएंगे उनके जिनके आप अत्याचार करते।
अच्छा, यहाँ नहीं है, यहाँ सब ठीक है।
ये सोयाबीन का छिलका है
अच्छा, ये सोयाबीन का है, देखिए। अच्छा, यह सोयाबीन की खली है।
ना, छिलका।
अच्छा, छिलका है। जी जी। गुरुजी शुभ नाम क्या लिखते हैं आप?
दामोदर दास।
जी। बाबा इसके भूखे नहीं हैं कि कोई आए और हमारा प्रचार करे और बाबा मांगते भी नहीं, फिर कैसे हो जाता है बाबा?
जो हमारे पास क्यों इतनी will power होगी, अपने आप याद करेंगे, अपने आप देने आएगा, उसमें क्या है।
गौ माता का जो आएंगे। और बाबा अभी आप कह रहे थे कि जो आएंगे उनका पाप कटेगा।
वो तो एक बार जो दान देने आता है वो अपना पाप को यहाँ दे के जाता है, उसमें पार्टनर बनाता है।
अच्छा, आपको पार्टनर बनाता है, अपना पाप देने आएगा।
हाँ,
कुछ लोग अच्छे भाव से भी आते होंगे ना?
भाव से कुछ न कुछ तो उनके संकल्प विकल्प उसके साथ जुड़े हुए हैं,
जी जी।
और वो संकल्प हम पूरे करेंगे, भगवान की आराधना करके पूरे करेंगे, ठीक है, नहीं तो हम भी पागल बन जाएंगे उन्हीं के साथ।
अभी आपको भी दंड मिलेगा उसका।
मिलेगा अवश्य।
वाह वाह। गुरु जी किसकी आराधना करते हैं, पूजा पाठ आप?
हम भगवान शिव की भी करते हैं, गायों की सेवा करते हैं।
गायों की सेवा करते हैं। गायों के एक एक रोम में एक एक देवता का वास होता है। और विप्र धेनु सुर संत हित लिंग मनुज अवतार, भगवान ने अवतार लिया था। इसमें बछिया है क्या गुरुजी? अच्छा, गाय है। एक बार इधर भी हम दिखा देते हैं। भगवत प्राप्ति का सरल मार्ग गौ सेवा। काश इन गोपालकों से सरकार के लोग भी इनसे लेते, सीख लेते। और जो गो आश्रय केंद्र है, जहां हमने दिखाया है जिंदा गायों को नोच करके खा रहे कुत्तों को, उसे भी दिखाया हूं। और इधर देखिए, यह खाद यहाँ से जाती है, बाबा की गाड़ियाँ भी हैं। और यहाँ इनको अनुदान भी मिलता है बाबा को। इन्होंने बताया है मुझसे कि मायावती के समय में भी मिला। और
आइए आपको नमक भी दिखा दो, नमक कितना रखा।
गुरुजी वह झोपड़ी दिखाइए थोड़ा। हमने दिखाया आपको खली, सरसों की खली, और जो खिलाया जाता है उसे दिखाया, सोयाबीन का छिलका दिखाया, नमक है, गुड़ भी खिलाया जाता है। और इधर देखिए सब, अब बाबा का सब झोपड़ा वोपड़ा बना है, लेकिन यही देखिए ऐसे ही चलना है, ऐसे ही फक्कड़ जीवन है। और संत श्रीपाद बाबा योग पीठ, जिन्होंने इसकी स्थापना किया था, महाराज श्री हैं जिनका। देखिए इधर आप फोटो भी देख रहे हैं, एक शांति का स्थान है। और महाराज श्री जिन्होंने इस भाव से ऐसी स्थापना किया, तो संत का तो यही स्वभाव होना चाहिए। ऊपर पुआल है, सरपत है, इधर भी एक आश्रम है,
जयपुर मंदिर
जयपुर मंदिर।
देवस्थान
तो जयपुर, इसका मूल जयपुर में ही है क्या बाबा?
ना, राजस्थान सरकार की प्रॉपर्टी है
अच्छा,
वो मंदिर है जयपुर मंदिर,
राजस्थान सरकार की प्रॉपर्टी है।
महाराजा जयपुर
अच्छा, महाराजा जयपुर ने इसमें योगदान किया था कि उन्हीं का है?
ना, उन्हीं का है,
अच्छा, उन्हीं का है
उन्होंने स्थापित करा था।
जी। देखिए यहाँ सब यंत्र भी हैं, कहीं और है क्या? चलिए एक बार हम और दिखाते हैं जहाँ बाबा और इधर भी हैं क्या गायें?
बहुत है यहाँ,
चलिए चलिए दिखाइए थोड़ा सा।
बहुमत तो इधर ही है साहब।
अच्छा, यहाँ बाबा पक्षियाँ भी हैं, बंदर भी हैं, गिलहरी भी हैं, कौआ भी हैं, तोता भी दिख रहे हैं खूब। बाबा जो सरकारी गो आश्रय है तो बड़ा खराब स्थिति है
हमने तो एक बार मंत्री जी को भी कहा था और श्यामनंदन सिंह को भी कहा था, हाँ, कि इनको प्राइवेट सेक्टर में दे देना चाहिए।
जी। धीरे धीरे बोल रहे हैं आप। अच्छा, जो गो सेवा के अध्यक्ष हैं। अच्छा
तो किसी अच्छी संस्था हर जिले में जितने आश्रय सदन बनाए उससे अच्छा एक दो ही आश्रय सदन बनाते बड़े बड़े, उसी में गाय रखते।
जी जी,
ये भी गोदाम
हाँ, जिसमें एक बंदर जी लोग लगे हुए हैं और बढ़िया से खा रहे हैं। बंदर हैं, कबूतर हैं और भी चिड़िया है, और सभी यहाँ आराम से खा रहे हैं। यह खाद कहाँ जाती है गुरुजी?
ये किसान ले जाते
कितने में एक टाली ले जाते हैं?
2000 रुपये, 2500 रुपये।
2-2.5 हज़ार रुपये में एक टाली ले जाते हैं यहाँ से, और ऑर्गेनिक खेती करते हैं, अच्छी पैदावार होती है उनको। चूँकि गाय हमारा जीवन रहा है, गाय बचपन से ही हमारे जेहन में शामिल रही है, इसलिए दिखाता हूँ। इधर भी देखिए भूसे का टाल लगा हुआ है, और आप सरकारी गो आश्रय केंद्रों में जाएंगे कहीं भूसा नहीं है, कहीं घास नहीं है, कहीं पानी नहीं है, कहीं तड़पती हुई गायें हैं। सारे संसाधन होने के बाद भी वहाँ आपको मृत प्राय पशु मिलेंगे। इधर भी हम आपको दिखाते हैं।
आइए बोलते
गोवंश शेड नंबर 6, 1333 वर्ग गज में है श्रीपाद गौशाला। और आप यहीं से इसको देख लीजिए, जिधर आपकी निगाह जाएगी गायें ही गायें हैं। महाराज जी यही पूजा है आपकी,
यही है। अब क्या जिंदगी भर पूजा ही करते रहेंगे क्या?
असली पूजा तो यही है।
ना, 43 साल हो चुके हैं।
जी जी, अच्छा, 43 साल हो गए यह करते हुए। तो चलिए, ऐसे मनीषी को, ऐसे संत को जिसने माला फेरने को पूजा नहीं बताया, जिसने कर्म को ही पूजा जाना, ऐसे संत के साथ आज हम हैं और हमने गौशाला को दिखाया। अभी आगे भी बढ़ रहे हैं महाराज जी। अभी और हैं क्या गुरुजी?
अब चलो आगे देखते रहे।
<laughs> देखते रहिए। अच्छा, इधर क्या है गुरुजी यह?
मंदिर है, जयपुर मंदिर।
अच्छा, जयपुर मंदिर है, इसकी भी भव्यता आप एक बार देख लीजिए। यह जयपुर वाली ईंट या पत्थर के ईंट लगे हुए हैं, काफ़ी खूबसूरत है और पहले का मंदिर यह होगा
हाँ मंदिर है।
जी। बहुत कलात्मक ढंग से इसका निर्माण किया गया है। ऊंची ऊंची इसकी दीवारें हैं और काफ़ी खूबसूरत है। इधर देखिए, गोबर से जो खाद है, गोबर की खाद, इसका टाल लगा हुआ है। इधर भी आप एक बार देख लीजिए। इतनी गायों को संभालना और खिलाना पिलाना यह छोटा काम नहीं है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी, गायों का कटना भले ही रुक गया है, लेकिन गायें तड़प तड़प करके मर रही हैं, इसमें दो राय नहीं है। और आप यहाँ अधिकारियों को और उनको भेज करके एक बार कार्यशाला लगवाइए और महाराज जी कैसे पालन करते हैं इसको भी जानकारी करके और यहाँ से सीख लीजिए। 7000 गायों का पोषण, उनका संरक्षण, उनका संवर्धन, और ऐसी गायें जो घायल हैं, ऐसी गायें जो दूध नहीं देती, उनका पोषण किस प्रकार हो रहा है। इधर भी आप देखिए, इधर नंदी हैं, बाड़े हैं। देखिए अब भूसा है, लग रहा है कि कई गांव का भूसा यहीं आ गया है। भूसा भी है और पुआल भी काटा गया है। नहीं गुरुजी,
भूसा है, पुआल है, जो मार्केट में सस्ता मिलता है वो सब खरीदते
सब खरीद लेते हैं, यही कटवाते हैं उसको मशीन से।
ना, सब कटा हुआ।
अच्छा, कटा हुआ आता है।
देखिए कोई आवाज तो नहीं दे रहा है, आपने इतनी
नहीं, कोई आवाज़ नहीं दे रहा है, कोई आवाज़ नहीं दे रहा है। जिधर जाएंगे उधर गोवंश। तो दोस्तों यह रहा, मैं हूं Brajbhushan Dubey, YouTube channel Brajbhushan Markandey, bbm world से आज स्वामी जी के साथ और इनकी गौशाला को दिखाते हुए विनम्रता के साथ हमारा सादर नमस्कार। एक परिचय मैं भूल गया हूँ, यह डॉक्टर साहब हैं, बताइए अपना।
मेरा नाम कमल सिंह है और मेरा चैनल है ग्लोबल ब्रज करके यूट्यूब पे। और सर हमारे बड़े पुराने मिलने वाले हैं, 2 साल पहले भी हमने होली शूट की थी। तो मेरे
डॉक्टर साहब सेवा करते रहते हैं वृंदावन, मथुरा और जहाँ भी फोन आता है तो रात को 12 बजे भी गोवंश की सेवा के लिए निकल पड़ते हैं। तो ऐसे हैं कमल सिंह जी।
चैनल से भी आप सब जुड़ें, उसको सब्सक्राइब करें, आपके सहयोग की ज़रूरत।
ग्लोबल ब्रज के नाम से चैनल है,
हाँ, पहले प्योर वृंदावन के नाम से था, अब ग्लोबल ब्रज कर दिया है उसका नाम बदल के।
अब ग्लोबल।
आप सब।
वो एक गाय उधर निकल।